Hello everyone, in news programme में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के प्रोग्राम में हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो सेना में महिलाओं के PERMANENT COMMISSION को लेकर है। दरअसल ये टॉपिक फिर से चर्चा में है और चूँकि इस टॉपिक के दौरान हम सर्वोच्च न्यायालय के डिसीजन वगैरह पर भी बात करेंगे, तो इसलिए हम आज के इस टॉपिक को जीएस पेपर 2 में रखेंगे। तो चलिए टॉपिक देखते हैं। ये हमारा टॉपिक है 70% of women considered for PERMANENT COMMISSION in the army make it, और ये हमारे पॉइंट्स ऑफ डिस्कशन रहेंगे। इनमें सबसे पहले हम देखेंगे कि ख़बरों में क्यों है, उसके बाद हम सर्वोच्च न्यायालय का जो इसके संदर्भ में फैसला है, निर्णय है, उसको देखेंगे और उसको हम संविधान के आलोक में समझने का प्रयास करेंगे। उसके बाद सेना में महिलाओं की स्थिति को देखते हुए और उनके समक्ष जो चुनौतियां हैं उनको समझेंगे और उसके बाद देखेंगे कि ऐसे में आगे की राह क्या हो सकती है। और उसके बाद लास्ट में वही हमारा क्वेश्चन सेशन रहेगा जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना होगा। दरअसल फरवरी में PERMANENT COMMISSION को लेकर सर्वोच्च न्यायालय ने एक डिसीजन दिया था और उसी के कॉन्टेक्स्ट में अब आर्मी ने स्टेटमेंट दिया है कि ऐसी महिला अधिकारी जिन्हें एक स्पेशल सिलेक्शन बोर्ड ने PERMANENT COMMISSION के लिए चुना था, उनमें से करीब 70%, करीब 70% जो महिला अधिकारी हैं उनको फुल टर्म सर्विस के लिए चुन लिया गया है। तो इस सिलेक्शन बोर्ड ने 615 जो महिला अधिकारी हैं उनको चुना है, 615 अधिकारियों को चुना था, महिला अधिकारियों को, और उनमें से सिर्फ 422 को ही इसके लिए फिट पाया गया। अब अगर हम बात करें सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय की, तो दरअसल जो महिला सैन्य अधिकारी हैं वो एक लंबे टाइम से अपने इस हक के लिए कानूनी लड़ाई लड़ रही थी, जिसको लेकर फरवरी 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया कि महिला अधिकारियों को भी पुरुष अधिकारियों की तरह PERMANENT COMMISSION दिया जाए और इसके साथ-साथ उन्हें कमांड पोजीशन पर भी लाया जाए, लगाया जाए। और सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो ये कहीं ना कहीं जो संविधान में सबको समान अधिकार दिए गए हैं उसका कहीं ना कहीं उल्लंघन होगा। और इसके साथ-साथ जो 1992 से जो महिला सैन्य अधिकारी अपनी सेवाएं दे रही हैं, उन महिला अधिकारियों का भी ये अपमान होगा।
और इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय ने ये भी कहा कि इसलिए ये ज़रूरी हो जाता है कि जो ये महिला अधिकारी हैं, इनको जो शॉर्ट सर्विस कमीशन की जो महिला अधिकारी हैं, इनको PERMANENT COMMISSION दिया जाए ताकि जो संविधान के मूल्य हैं उनका मान रखा जाए और एक रूढ़िवादी सोच को ख़त्म किया जाए। तो आप देखेंगे कि सर्वोच्च न्यायालय ने जो अपने पूरे फैसले में जो सबसे ज़्यादा बल दिया वो किस बात पर दिया? सभी के लिए समान अवसर की समानता। सर्वोच्च न्यायालय ने अपने पूरे निर्णय में इस बात पर सबसे ज़्यादा बल दिया। अब अगर हम बात करें सर्वोच्च न्यायालय के इस निर्णय से पूर्व के निर्णयों की, इसके बैकग्राउंड की, तो दरअसल 2010 में जो दिल्ली हाई कोर्ट है उसने भी महिला अधिकारियों को PERMANENT COMMISSION में रखने के पक्ष में फैसला दिया था, लेकिन जो सरकार थी वो इस फैसले के अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट चली गई और वहाँ अपील कर दी। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले को सही माना और इसी के बाद सरकार ने जुलाई में एक आदेश पारित किया और उस आदेश के तहत 10 स्ट्रीम्स में महिला अधिकारियों को PERMANENT COMMISSION दिया गया। ये 10 स्ट्रीम्स कौन सी थी? ये army air defence signals engineers, army aviation electronics and mechanical engineers, army service corps, army ordnance corps, intelligence corps, जज and advocate general, army education educational corps. इनमें से जो ये दो हैं, जज एंड एडवोकेट जनरल और आर्मी एजुकेशनल कोर, इनमें इस तरह की जो व्यवस्था थी वो पहले से ही थी। अब ये तो बात हुई सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय की और उसके पहले के निर्णयों की। तो लेकिन अब जो ये सर्वोच्च न्यायालय का जो निर्णय है इसको हम कुछ पॉइंट्स के ज़रिए संविधान के संदर्भ में, संविधान के आलोक में समझने का प्रयास करेंगे। तो अगर हम सबसे पहले बात करें अनुच्छेद 14 की, तो अनुच्छेद 14 क्या कहता है? विधि के समक्ष समता की बात करता है, यानी कि जो राज्य है वो भारत राज्य क्षेत्र में किसी भी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता, विधि के समक्ष समता या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। इसके अलावा अगर हम अनुच्छेद 15 की बात करें तो अनुच्छेद 15 कहता है कि जो राज्य है वो किसी नागरिक के विरुद्ध केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्मस्थान या इनमें से किसी के भी आधार पर विभेद नहीं करेगा। यहाँ अनुच्छेद 15 को समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब दिल्ली हाई कोर्ट ने फैसला महिला अधिकारियों के पक्ष में दिया था उनको PERMANENT COMMISSION में रखने का, तो सरकार ने जब सुप्रीम कोर्ट में अपील की उसमें तर्क ये दिया था कि जो महिलाएं हैं वो शारीरिक रूप से कमज़ोर होती हैं, जबकि आपने देखा कि अनुच्छेद 15 क्या कहता है कि किसी भी आधार पर, इनमें से किसी भी आधार पर, जहां लिंग को भी रखा गया है, किसी भी आधार पर विभेद नहीं किया जाएगा।
अब इसके बाद अगर हम बात करें अनुच्छेद 16 की, तो इसे हम दो खंडों में समझने की कोशिश करेंगे। तो पहले खंड में क्या है कि राज्य के अधीन किसी भी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता होगी। और इसके अलावा खंड दो क्या कहता है कि राज्य के अधीन किसी भी नियोजन या पद के संबंध में केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, उद्भव, जन्मस्थान, निवास या इनमें से किसी के आधार पर भी किसी भी नागरिक को अयोग्य नहीं माना जाएगा। इसके अलावा एक और अनुच्छेद है, अनुच्छेद उनतालीस क। ये क्या कहता है कि राज्य अपनी नीति का संचालन इस तरह से करेगा कि सभी नागरिक, चाहे उसमें पुरुष हो चाहे स्त्री हो, सभी नागरिकों को समान रूप से जीविका के जो पर्याप्त साधन हैं उन्हें प्राप्त करने के जो अवसर हैं वो सुनिश्चित हो सकें। तो इन अनुच्छेदों के ज़रिए जो है, इन अनुच्छेदों, क्योंकि हमने अभी देखा कि जो सर्वोच्च न्यायालय ने बात की वो सबसे ज़्यादा जो उसने बल दिया वो सभी के लिए समान अवसर की समानता पर बल दिया। तो ये सभी जो हमने पॉइंट्स देखे, अनुच्छेद देखे, ये भी इसी बात पर जोर देते हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो भारत है वो संयुक्त राष्ट्र के जो उद्देश्य हैं उनका पालन करने और उनके अनुसार चलने के लिए प्रतिबद्ध है। और संयुक्त राष्ट्र और उसके जो कई निकाय हैं जैसे यूएन वुमेन वगैरह, ये सब लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण पर जोर देते हैं। अब अगर हम बात करें सेना में महिलाओं की स्थिति की, तो दरअसल जो महिला अधिकारी हैं, महिलाएं हैं, वो उन्नीस सौ बयानवे से ही तीनों सेनाओं में, थल सेना, नौसेना, वायु सेना, तीनों सेनाओं में अपनी सेवाएं दे रही हैं। हालांकि ये शॉर्ट सर्विस कमीशन सर्विस में ही शामिल थी। शॉर्ट सर्विस कमीशन में क्या होता है कि इसमें आपको 10 साल के लिए सर्विस होती है और उसे 4 साल आगे बढ़ाने का ऑप्शन होता है। जबकि पुरुषों के लिए क्या स्थिति है, पुरुष 10 साल की सर्विस के बाद PERMANENT COMMISSION का जो ऑप्शन है वो चुन सकते हैं। तो अगर हम इसके संदर्भ में बात करें तो जो शॉर्ट सर्विस कमीशन में शामिल होती थी तो शुरुआत में क्या था, शुरुआत में सिर्फ 5 सालों के लिए ही सेवा में रह सकती थी। जो महिलाएं हैं वो 5 सालों के लिए सेवा में रह सकती थी, हालांकि बाद में उसे अगले 5 सालों के लिए बढ़ाया जा सकता था, पहले 5 और फिर अगले 5 सालों के लिए उसे बढ़ाया जा सकता था। लेकिन 2006 में इस नीति की समीक्षा हुई और जो महिला अधिकारी हैं उनको एसएससी अधिकारियों के रूप में ही 14 साल तक की सेवा देने का मौका दिया गया। मैंने अभी बताया कि एसएससी में क्या है कि शॉर्ट सर्विस कमीशन में 14 साल का होता है, 14 साल की सेवा देने का होता है, 10 साल की सर्विस होती है, उसे 4 साल आगे बढ़ाया जा सकता है। तो ये 2006 में ये इस तरह की समीक्षा के बाद ये व्यवस्था हुई।
इसके बाद जो जुलाई में जो सरकार का आदेश आया अभी, उससे पहले की स्थिति क्या थी कि महिला अधिकारी जो थी वो ना तो PERMANENT COMMISSION में जा सकती थी, उनको PERMANENT COMMISSION नहीं दिया जाता था और ना ही कमांड पोजीशन पर उन्हें रखा जाता था। हालाँकि अगर हम बात करें कि दो वायुसेना की, तो 2015 में पहली बार महिलाओं को फाइटर स्ट्रीम में जाने का मौका मिला। इसके अलावा अगर हम बात करें जो अभी भी जो है पैदल सेना में वॉरशिप, टैंक्स और कॉम्बैट पोजीशन में महिलाओं को जो है अनुमति नहीं है इसकी। हालाँकि नेवी में फ़िलहाल महिला पायलट्स हैं। और अगर हम बात करें 2008 में रक्षा मंत्रालय ने एसएससी जो अधिकारी हैं उनको एसएससी अधिकारियों को जज एंड एडवोकेट जनरल और आर्मी एजुकेशनल कोर शाखाओं में PERMANENT COMMISSION देने का फैसला किया था। अभी हमने देखा कि जो अब जो 10 स्ट्रीम्स में किया है उनमें से हमने बताया था कि इन दो स्ट्रीम्स में पहले से ही ये व्यवस्था थी, तो वो व्यवस्था कब हुई थी? 2008 में। अब इससे क्या है कि जो महिला अधिकारी हैं उनको केवल मेडिकल विंग में ही कमीशन दिया जाता था, यानी कि इन सबसे सिर्फ जो मेडिकल विंग है उसमें ही उनको PERMANENT COMMISSION दिया जा सकता था। हालाँकि ऐसा नहीं है कि इससे महिलाओं को जो है एसएससी जो महिला अधिकारी हैं उनको PERMANENT COMMISSION ऐसे ही मिल जाएगा, उनको भी पुरुष जो अधिकारी हैं उन्हीं की तरह सुटेबिलिटी, मेरिट और सेवा ज़रूरतों के हिसाब से ही PERMANENT COMMISSION मिलेगा, यानी कि वही मापदंड रहेंगे। उनको ऐसा नहीं है कि वो एसएससी अधिकारी हैं तो उनको PERMANENT COMMISSION मिल जाएगा। अब अगर हम बात करें कि महिलाओं के समक्ष चुनौतियों की, तो इसमें जो सबसे पहली बात तो है कि जो महिला अधिकारी हैं अभी PERMANENT COMMISSION और कमांड पोजीशन की अभ्यस्त नहीं है, तो इसलिए जाहिर है उनको शुरुआती दौर में कुछ मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा और इससे जाहिर है उनकी युद्ध क्षमता जो है वो प्रभावित हो सकती है। और एक और जो हमारे समाज में जो सबसे बड़ी बाधा है वो है पितृसत्तात्मक सोच। ये अभी भी बाधा बनी हुई है, तो ये भी कहीं ना कहीं एक चुनौती है महिला अधिकारियों के सामने, महिलाओं के सामने। और लिंग संबंधी रूढ़िवादिता भी इसी तरह का एक, इसी तरह की एक चुनौती है, प्रॉब्लम है। हालाँकि सरकार ने भी अपने हलफनामे में महिलाओं के शारीरिक, जो हम आपको बता रहे थे कि जो सरकार ने जब दिल्ली हाई कोर्ट ने महिलाओं के पक्ष में जो वो, वो फैसला दिया था कि जो उनको PERMANENT COMMISSION दिया जाए, तो सरकार ने क्या तर्क दिया था कि जो महिलाएँ हैं, जब सर्वो सर्वोच्च न्यायालय में जब अपील की तो सरकार का तर्क यही था कि जो महिलाएँ हैं वो शारीरिक रूप से कमज़ोर हैं, तो ये लिंग संबंधी रूढ़िवादिता को ही कहीं ना कहीं दर्शाता है।
इसके अलावा एक और बात जो एक चुनौती है कि जो महिला अधिकारी हैं उनके खिलाफ शोषण की भी संभावना हो सकती है कहीं ना कहीं। तो ऐसी कई चुनौतियां हैं जिनका सामना महिलाओं को करना पड़ता है, करना पड़ सकता है। तो अब ऐसे में आगे की राह क्या हो सकती है? तो सबसे पहले तो ये कि जो सेना है उसको दूसरे देशों के जो अभ्यास हैं उनका अवलोकन करना चाहिए, जहाँ पे महिलाएं पहले से ही कमांड पोजीशन में हैं। वो कौन-कौन से देश हैं? जैसे अमेरिका, इजराइल, उत्तर कोरिया, फ्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया। इन देशों में जो महिलाएं हैं वो पहले से ही कमांड पोजीशन पर लगी हुई हैं। तो भारतीय सेना को जो है इन सब के अभ्यासों का अवलोकन करने की भी ज़रूरत है। इसके अलावा जो महिला अधिकारी हैं उनके सामने आने वाली शारीरिक समस्याओं से निपटने के लिए भी व्यवस्था की ज़रूरत है। महिलाओं के लिए कई प्रकार की, महिलाएं कई प्रकार की शारीरिक समस्याओं का सामना करती हैं और बहुत सारी उन, तो उनके लिए भी जो है एक सही व्यवस्था की ज़रूरत है। और ये बात सही है कि जो महिला अधिकारी हैं उनको कमांड पोजीशन पर भेजा जाना चाहिए, लेकिन इसके लिए जो संवेदनशील मुद्दे हैं उन पर तात्कालिक फैसला लेना, जैसे जेंडर वगैरह के बारे में बिना सोचे समझे गंभीरतापूर्वक जो है उनको बिना सोचे समझे ना लिए जाकर उन पर गंभीरतापूर्वक विचार किए जाने की ज़रूरत है। अब अगर हम अब आज के प्रश्न की बात करते हैं तो प्रश्न देख लेते हैं। भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित में से किन में लैंगिक समानता, महिलाओं की गरिमा के सम्मान और सशक्तिकरण की अवधारणा निहित है? एक उद्देशिका, दो मूल अधिकार, तीन राज्य के नीति निर्देशक तत्व, चार मूल कर्तव्य। आपको इनमें से जो ऑप्शंस दिए गए हैं इनमें से सही ऑप्शन को चुनना है। ऑप्शन से ए केवल एक और दो, बी केवल एक दो और तीन, सी केवल दो तीन और चार और डी के सभी सही हैं। तो इस प्रश्न का आंसर हमें कमेंट सेक्शन में देना ना भूलिएगा। तो मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए तैयारी करते रहिए और सुरक्षित रहिए।